सुल्टानपुर में ज्वैलरी शॉप में लूट के आरोपी मंगेश यादव के इंकाउंटर को लेकर लगातार सवाल उठाये जा रहे हैं। इस बीच STF की एक कथित तस्वीर DSPD के शाही के लिए मुसीबत बन गई है। दरसल दावा किया जा रहा है कि यह तस्वीर मंगेश यादव के इंकाउंटर के बाद की है। इस तस्वीर में दीके शाही चपलों में नजर आ रहे हैं। चपल में एंकाउंटर को लेकर पहले सोशल मीडिया पर सवाल खड़े किये गए और अब इस मामले में DGP को भी पत्र भीजा गया है। आजाद अधिकार सेना के राश्ट्रिय अध्यक्ष और पूर्व IPS अमिताप ठाकुर की ओर से इस मामले में DGP को पत्र भीज कर जाज की मांग की गई है। उन्होंने पत्र में लिखा है कि एंकाउंटर के बाद की कतित तस्वीर जो की पत्र के साथ संगलगन में है उसमें DGP के शाही स्लीपर नुमा चपल में दिख रही है। दूर की ही बात है। उन्होंने आगे लिखा की इतिहास में पहली बार दिखा है कि मौके पर क्रियाशील रहा कोई टीम लीडर ऐसे चपल में रहा हूँ। उन्होंने आगे इस मामले में जाच की अपील की है। मंगेश यादव के कथित इनकाउंटर के समय टीम लीडर श्री डीके शाही के हवाई चपल में मौजूद होने की तस्वीर इस इनकाउंटर की संदिधता को और अधिक स्पस्ट करता है। मेरी जानकारी और अनुभों में ये पहला द्रिश्टान्त है जब टीम लीडर कथित रूप से इनकाउंटर के समय चपल में मौजूद हूँ। मैंने DGP UP को इन तक्षों से अवगत कराके इस सम्मंध में प्राथ्मिक जाच कर अग्रितर कारवाई किये जाने की मांग की है।